Hello friends, welcome to our YouTube channel GEETANKSH IT CLASS। मैं हूं सुनील कुमार और आज हम आप लोग के लिए लेकर आए हैं Chapter-8 का एक्सपेक्टेड क्वेश्चन जो कि इस साल एग्जाम में आने वाले हैं। तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हम Chapter-8 को देखेंगे जिसका नाम है digital financial tools and application. पिछले हमने 7 वीडियोस में Chapter-7 तक के हमने हर टॉपिक को कंप्लीट कर लिया, हर चैप्टर के जितने भी एक्सपेक्टेड क्वेश्चन थे उन सभी को हमने देख लिया है। अगर आपने प्रीवियस किसी चैप्टर का नहीं देखे हैं तो आप उसे देख सकते हैं, आपको इसी प्लेलिस्ट में सभी मिल जाएंगे। जितने भी एक्सपेक्टेड क्वेश्चन आंसर है जो इम्पोर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, वो सारे आपको इसी प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो Chapter-8 से है, यानी कि डिजिटल फाइनेंशियल टूल्स के बारे में हम समझेंगे। उसके जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चन आने वाले हैं O level and A level exam में, तो उसी के अकॉर्डिंग हम यहाँ पे देखेंगे। एंड इसमें कुछ कुछ ऐसे भी क्वेश्चन है जो कि प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं एंड कुछ एक्सपेक्टेड क्वेश्चन भी इसमें है जो इस साल आने वाले हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन जो कि है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, जिसके 10 क्वेश्चन को हम यहाँ पे देखेंगे और इसको सॉल्व भी करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक को। फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है what does USSD stand for. यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन जो पूछ रहा है वो पूछ रहा है यूएसएसडी का फुल फॉर्म। तो यहाँ पे यूएसएसडी का अगर फुल फॉर्म देखें तो वो होता है अनस्ट्रक्चर्ड सप्लीमेंट्री सर्विस डेटा, ठीक है। तो ये राइट आंसर हो जाएगा फर्स्ट नंबर। तो ये यूएसएसडी का फुल फॉर्म होता है। तो अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे लिख रहा है एब्रीविएशन ऑफ यूपीआई is, ठीक है। यहाँ पे पूछ रहा है कि यूपीआई किसका शॉर्ट फॉर्म है। तो निम्नलिखित में ऑप्शन दिए हुए हैं। यूपीआई का मतलब है यहाँ पे यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। तो यहाँ पे हम देखते हैं, तो यहाँ पे फर्स्ट लिख रहा है यूनिक पेमेंट इंटरफेस, फिर सेकंड है यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा B number, unified payment interface, ठीक है। एंड जितने भी आपको short form and full form मिल रहे हैं आपको उन सभी को याद रखना है, क्योंकि एग्जाम में फुल फॉर्म से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं। तो अगर आपको याद रहेगा तभी आप इसको सही से सॉल्व कर सकते हैं, अदरवाइज इसमें देखेंगे कि सभी कंफ्यूजन क्रिएट करने वाला सिमिलर ऑप्शन दिए जाते हैं ताकि स्टूडेंट कंफ्यूज कर सके। तो अगर आपका प्रिपरेशन सही है तो आप यहाँ पे अच्छे स्कोर कर सकते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन थर्ड को देखते हैं। यहाँ पे लिख रहा है a person can make payments dash option, ठीक है। यानी कि कोई पर्सन है वो पेमेंट करना चाहता है तो निम्नलिखित में से किसका यूज कर सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे फर्स्ट लिखा है using mobile number and M M I D, ठीक है। तो यहाँ पे एक सही है, जैसे कि हम किसी के मोबाइल नंबर पे तो पेमेंट कर सकते हैं लेकिन उसके एम पिन की ज़रूरत होती है, एम एम आई डी की ज़रूरत नहीं होती। एम एम आई डी बैंक से रिलेटेड होता है, अकाउंट में जब हम बैंक में अपना मोबाइल नंबर रजिस्टर करते हैं तो वो एक एम एम I D देता है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम मोबाइल नंबर के मदद से कर रहे हैं पेमेंट तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, तो एम पिन की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। यहाँ पे सेकंड लिख रहा है using account number and IFS code, ठीक है। तो यहाँ अकाउंट नंबर तो दे रहा है मगर आईएफएससी कोड होता है, आईएफएस कोड नहीं होता, ठीक है। तो ये यहाँ पे रॉन्ग हो रहा है। सी नंबर है यूजिंग आधार नंबर, क्या हम आधार नंबर से पेमेंट कर सकते हैं? तो हाँ, आधार नंबर से हम कर सकते हैं, ठीक है। तो आधार नंबर हम लिंक करके आधार नंबर भी से हम कर सकते हैं, ठीक है। ये जो टेक्निक होता है ये है ए ई पी एस, ठीक है, आधार इनेबल पेमेंट सिस्टम एक होता है जिसमें हम आधार नंबर के अकॉर्डिंग भी पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी। आगे हम देखते हैं फोर्थ नंबर क्वेश्चन, वो यहाँ पे लिख रहा है what are the facility offered under nine nine hash service, ठीक है। यानी कि नाइन नाइन हैश जो सर्विस है ये इसमें क्या क्या फैसिलिटीज़ है। तो नाइन नाइन हैश जो है ये यूएसएसडी टेक्निक पे वर्क करता है। तो अगर हम यहाँ पे देखें कि star nine, nine nine hash के मदद से हम क्या कर सकते हैं, inter bank account to account fund transfer. यहाँ पे ये कह रहा है कि क्या हम डिफरेंट डिफरेंट बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हैं, तो हाँ कर सकते हैं। बैलेंस इंक्वायरी कर सकते हैं, तो ये भी कर सकते हैं। सी नंबर लिखा है mini statement beside host of other services. तो यहाँ पे बता रहा है कि मिनी स्टेटमेंट होता है, तो हाँ मिनी स्टेटमेंट भी वहाँ पे लिखे जाते हैं होस्ट के साथ। होस्ट के साइड में क्या होता है, तो छोटे-छोटे स्टेटमेंट्स भी लिखे होते हैं कि आपको क्या करना है और उसमें किसे यूज करना है। तो हमें उसमें क्या करना होता है कि उसका जो होस्ट होता है, उसका जो नंबर होता है वो हमें इनपुट करना होता है, ठीक है। तो ये होता है नाइन नाइन हैश सर्विस में, यानी कि यूएसएसडी में। तो इसमें हम इसे स्टार नाइन नाइन, तो इस नाइन नाइन हैश सर्विस में हम सभी फैसिलिटीज़ को कर सकते हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा डी। आगे हम फिफ्थ नंबर को देखते हैं। यहाँ पे लिख रहा है UPI is an dash payment service. UPI जो है वो किस टाइप का पेमेंट सर्विस है, offline, online, mobile net, all of the above. तो यहाँ पे इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑनलाइन, यानी कि यूपीआई का एक ऑनलाइन पेमेंट सिस्टम है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे लिख रहा है six number, by whom was UPI launched. UPI को किसने लॉन्च किया था? तो यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ यूपीआई लॉन्च करने वाले की, तो वो है यहाँ पे इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो होंगे रघुराम राजन, ठीक है। यानी कि रघुराम राजन ही यूपीआई को लॉन्च किए थे, ठीक है। रघुराम राजन का पूरा नाम है रघुराम गोविंदा राजन, ठीक है। इनको शॉर्ट में रघुराम राजन भी कहा जाता है। आगे अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे लिख रहा है which of the following is not true about the national electronic fund transfer. यानी कि यहाँ पे कह रहा है कि निम्नलिखित में एनएफ्ट के बारे में कौन सा स्टेटमेंट ट्रू नहीं है, यानी कि नेफ्ट सिस्टम के बारे में पूछ रहा है। नेक्स्ट नेफ्ट जो हम करते हैं उसके बारे में यहाँ पे पूछ रहा है।
फर्स्ट लिखा है there is no limit on transaction through NEFT. यहाँ पे पूछ रहा, कह रहा है कि नेफ्ट में कोई ट्रांजैक्शन लिमिट ही नहीं है, ठीक है, अनलिमिटेड हम ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। तो अगर मैं यहाँ पे लिमिट की बात करूँ तो मैं यहाँ पे बता दूँ कि मिनिमम की तो कोई लिमिट है नहीं, मिनिमम हम कितना भी कर सकते हैं, जीरो रुपया, वन रुपीज़, टू रुपीज़, हम मिनिमम के लिए यहाँ पे कोई लिमिट नहीं है। लेकिन मैक्सिमम की बात की जाए तो मैक्सिमम के लिए एक लिमिट है। मैक्सिमम के लिए कितना है तो टेन लाख, तो मैक्सिमम यहाँ पे लिमिट है। तो आगे हम देखते हैं और स्टेटमेंट को, ये तो मैं समझ में आ गया। बी नंबर कह रहा है NEFT operate on an hourly basis, यानी कि नेफ्ट का जो ऑपरेशन होता है, यानी कि जो उसे ऑपरेट किया जाता है, ट्रांजैक्शन किया जाता है, क्या वो आवरली बैचेज में होते हैं? तो हाँ, एक एक आवर का बैच बनाया जाता है, जितना एक साथ ट्रांजैक्शन इकट्ठा होगा उन सभी को एक साथ ट्रांसमिट किया जाता है, एक साथ ट्रांजेक्शन किया जाता है, ठीक है। तो ये भी ट्रू है। सी नंबर को देखते हैं, NEFT is payment system which facilities one to one fund transfer, तो यस, ये भी फैसिलिटी है नेफ्ट का। आगे है next eight D number, all of the above, तो यहाँ पे सभी ट्रू है। अगर हम यहाँ पे ए नंबर की बात करें फर्स्ट की, जो कि यहाँ पे लिमिट की ट्रांजेक्शन बता रहा है, तो लिमिट में क्या है, तो इसमें मैक्सिमम की लिमिट है और बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे लिमिट लिखा है, मैक्स और मिन कुछ नहीं लिखा है, इसका मतलब मैक्सिमम ही जाना जाता है। यानी कि किसी भी चीज़ का अगर हम लिमिट की बात कर रहे हैं ट्रांजेक्शन की, तो ट्रांजेक्शन की जो लिमिट है यानी कि वो मैक्सिमम से ही हमें रिलेटेड होता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैक्सिमम कितना कर सकते हैं, तो मैक्सिमम ट्रांजेक्शन का एक लिमिट है, मैक्सिमम हम टेन लाख कर सकते हैं। इवन जो हमारा आरटीजीएस सिस्टम है उसमें भी टेन लैक्स मैक्सिमम है एंड मिनिमम की बात करें तो मिनिमम टू लैक्स है, तो उसका भी एक लिमिट होता है। खैर आगे हम बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं एट नंबर को। तो यहाँ पे लिख रहा है, इसको मैं हाईलाइट कर देता हूँ, इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर, ठीक है, क्योंकि इसी में एक ड-, अ, बता रहा है कि इस यही एक स्टेटमेंट है जो कि रॉन्ग दिख रहा है, क्योंकि इसका मैक्सिमम लिमिट होता है। ऐसा नहीं कि हम कितना एक दो करोड़ रुपए नेफ्ट के थ्रू ट्रांसफ़र कर सकते हैं, ऐसा नहीं है। इसमें मैक्सिमम की लिमिट्स है, मिनिमम की कोई लिमिट्स नहीं है। एट नंबर लिख रहा है which of the following is not true about unified payment interface, यानी कि यूपीआई के कॉरेस्पॉन्डिंग कौन सा स्टेटमेंट ट्रू नहीं है, यानी कि फॉल्स है। तो आगे हम देखते हैं इसके ऑप्शन को। UPI is an instant payment system developed by the National Payments Corporation of India NPCI. Yes, UPI को जिसने डेवलप किया था वो एनपीसीआई के अंतर्गत ही डेवलप किया गया था। बी नंबर लिख रहा है all payments are instant and take place during banking hours, ठीक है। यहाँ पे ये स्टेटमेंट मुझे गलत लग रहा है, क्यों? क्योंकि हम यूपीआई के थ्रू कभी भी ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, रात को भी, शाम को भी, दोपहर को भी, सुबह भी, कभी भी हम ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। बट यहाँ पे ये स्टेटमेंट जो लिखा है ये कह रहा है कि जो बैंकिंग आवर है, यानी कि जो बैंकिंग का जो टाइम ड्यूरेशन है, बैंक ऑप्शन, बैंक का जो ऑफिस का टाइम है, ऑफिशियल टाइम, उस टाइम की बात करें कि क्या हम उसी टाइम में ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, तो नहीं, हम कभी भी ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। तो ये यहाँ पे रॉन्ग हो रहा है। आगे भी हम देख लेते हैं, यहाँ पे लिख रहा है under UPI a person will have a single identity and password for using multiple bank accounts. ठीक है, यानी कि ये बात करें कि हम सिंगल पासवर्ड एंड आइडेंटिफिकेशन से मल्टीपल अकाउंट्स को लिंक कर सकते हैं। तो हाँ, हम एक यूपीआई में बहुत सारे बैंक को एक अपने ऐप के अंदर बहुत सारे दो तीन अकाउंट्स को भी हम लिंक कर सकते हैं और एक ही सेम यूपीआई से हम चला सकते हैं। ठीक है, तो ये यहाँ पे राइट आंसर जो हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा कि यही स्टेटमेंट जो है वो रॉन्ग है। आगे नाइन नंबर है A E P S. A E P S का मतलब है आधार इनेबल पेमेंट सिस्टम। ठीक है, Aadhaar enable payment system allow banking transaction, balance inquiry, cash withdraw, cash deposit, all of the above. तो ये जो बैंकिंग सिस्टम है आधार इनेबल पेमेंट सिस्टम, इसके मदद से हम सारे ट्रांजैक्शन, सारे ऑपरेशन हम कर सकते हैं। जितना भी मेंटेनेंस वाला काम है या फिर जो भी काम है हम सब कुछ कर सकते हैं अपने अकाउंट में। बैलेंस इंक्वायरी भी कर सकते हैं, कैश विड्रॉ भी कर सकते हैं, डिपॉजिट भी कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं। लास्ट क्वेश्चन यहाँ पे है क्यू आर स्टैंड फॉर। तो क्यू आर का यहाँ पे फुल फॉर्म क्या अगर देखा जाए तो वो होता है क्विक रिस्पॉन्स। ठीक है, तो यहाँ पे क्विक रिस्पॉन्स हो जाएगा, सी नंबर इसका राइट आंसर। तो हमने यहाँ पे टेन क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन को मैं एक बार दिखा देता हूँ, आप यहाँ पे एक बार देख सकते हैं। स्क्रीन पॉज करके आप नोट डाउन भी कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। आगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चल रहे हैं। ट्रू फॉल्स क्वेश्चन को हम यहाँ पे सॉल्व करेंगे। यहाँ पे मैंने 11 क्वेश्चन दे रखा है, वैसे एग्जाम में 10 क्वेश्चन ही आपको मिलेंगे, लेकिन वो भी 10 क्वेश्चन आएंगे तो पूरे चैप्टर पूरे बुक से रिलेटेड होंगे। हमने यहाँ पे हर एक चैप्टर पे बेस बना रहे हैं, तो एक चैप्टर से जितने भी एक्सपेक्टेड क्वेश्चन हो रहे हैं उन सभी को हम आप लोग के लिए लेकर आ रहे हैं। अगर ये वीडियो पसंद आ रही हो तो इसे लाइक भी करें। चलिए अब हम ट्रू फॉल्स क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। फर्स्ट यहाँ पे लिख रहा है e payments is not a smart option for business and organisation to collect their payment online. यानी कि यहाँ पे पूछ रहा है कि क्या हम जो इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट कर रहे हैं क्या ये स्मार्ट ऑप्शन नहीं है बिजनेस करने के लिए या किसी ऑर्गेनाइजेशन को पेमेंट करने के लिए, ऑनलाइन पेमेंट करने के लिए। तो ये तो फॉल्स है ना, क्योंकि ये बहुत ही स्मार्ट है, कम समय में बिना वेट किए ट्रांजेक्शन हो रहा है, बिना बैंक जाए बैठे बैठे हम घर बैठे ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। तो ये स्टेटमेंट यहाँ पे फॉल्स हो जाएगा। आगे सेकंड नंबर स्टेटमेंट जो है वो है RTGS is the fastest possible money transfer system through banking channel. ठीक है, यहाँ पे ये बता रहा है कि आरटीजीएस जो है ये एक बहुत ही फास्टेस्ट मनी ट्रांसफर है और ये बैंकिंग चैनल पे ये वर्क करता है, यानी कि बैंकिंग टाइम पे करेगा और बैंक ही करेगा। तो ये एक ऑप्शन है, तो ये ट्रू है क्योंकि ये बैंकिंग चैनल पे ही वर्क करेगा, यानी कि बैंकिंग का जो ऑफिशियल टाइम है ये उसी टाइम पे ये ट्रांजैक्शन किया जा सकता है, इसे हम कभी भी कहीं भी ट्रांजैक्शन नहीं कर सकते।
तो इसमें टाइम लिमिटेशन है और इसका जो ट्रांजैक्शन है वो भी लिमिटेड है। इसकी मैं बात करूँ मिनिमम ट्रांजैक्शन की तो मिनिमम टू लाख होने चाहिए, ठीक है, यानी कि दो लाख कम से कम और मैक्सिमम दस लाख के अंदर ही हम ट्रांजैक्शन कर सकते हैं आरटीजीएस के मेथड से। थर्ड नंबर है POS stand for point of service. नहीं, पीओएस का फुल फॉर्म होता है पॉइंट ऑफ सेल। जैसे कि आप किसी मॉल में देखे होंगे स्वैप मशीन लगा होता है या फिर किसी शॉप में, दुकान में, तो जैसे हम कार्ड स्वैप करके पिन नंबर डाल के अपना ट्रांजैक्शन करते हैं तो वो होता है point of sale POS. Hardware software दोनों टाइप्स के होते हैं। खैर आगे हम क्वेश्चन को देखते हैं। Virtual card creation features is currently present in AEPS, Aadhaar enable payment system की बात कर रहा है कि क्या इस सिस्टम में वर्चुअल कार्ड क्रिएट होता है, तो नहीं, इसमें कोई कार्ड की ज़रूरत नहीं है। तो ये स्टेटमेंट जो है ये फॉल्स हो जाएगा। फिफ्थ नंबर यहाँ पे बोल रहा है banks act as a medium for the transfer of money, यानी कि हम एक दूसरे से अगर ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, एक बैंक से दूसरे बैंक या फिर एक पर्सन दूसरे पर्सन को ट्रांजैक्शन कर रहा है, तो क्या बैंक मीडिएटर की तरह वर्क करता है? तो यस, यहाँ पे बीच में एक बैंक आ जाता है जो कि एक मीडियम है जिसके माध्यम से हम ट्रांजैक्शन कर रहे हैं। तो ट्रांजैक्शन हम किसी कहीं ना कहीं तो बैंक से ही करेंगे और किसी ना किसी बैंक में ही करेंगे, किसी अकाउंट में ही तो ट्रांजैक्शन करेंगे, तो वो तो बैंक अकाउंट ही होगा। तो बैंक अकाउंट एक मीडियम हो जाता है ट्रांसफ़र करने के लिए, हम फंड ट्रांसफ़र या मनी ट्रांसफ़र करने के लिए। सिक्स यहाँ पे लिख रहा है क्यू आर स्टैंड्स फॉर, तो अभी अभी हमने देखा था क्यू आर का फुल फॉर्म होता है क्विक रिस्पॉन्स, ठीक है, यहाँ पे लिखा है क्विक रीजन, तो ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। सेवन नंबर है one time password is safe because it is different for every access, यानी कि यहाँ पे जब जब हम की एक्सेस किसी भी अकाउंट को एक्सेस कर रहे हैं या फिर लॉग इन कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, तो यहाँ पे हर टाइम पासवर्ड न्यू जनरेट होगा। क्या ये सेफ है? तो यस, ये सेफ है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ट्रू। एट नंबर लिख रहा है internet banking is use to pay utility bill. क्या हम अपने ज़रूरत के जो हमारे रोज़मर्रे की जो बिल बिल आता है, क्या हम उसको पे कर सकते हैं, जैसे कि बिजली बिल, गैस बिल, ठीक है, तो क्या हम ये सारी पेमेंट्स कर सकते हैं? तो यस, ऑब्वियसली कर सकते हैं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा ट्रू। आगे हम नाइन नंबर को देखते हैं। यहाँ पे लिख रहा है special character mixed with the case character should be use to password to make it strong. Yes, यहाँ पे क्या कह रहा है, यहाँ पे ये कह रहा है कि अगर कोई हम पासवर्ड बना रहे हैं तो क्या उसमें हमें स्पेशल कैरेक्टर एंड केस को देखना है। केस यहाँ पे नहीं कि यहाँ पे स्मॉल केस और कैपिटल केस और स्पेशल कैरेक्टर, क्या सभी को मिक्स करके हमें पासवर्ड जन बनाना चाहिए? तो यस, एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड वही होता है जिसमें small letter, capital letter and कोई स्पेशल कैरेक्टर मिक्स हो, एंड मिनिमम जो उसका लेंथ होना चाहिए एटलीस्ट एट होना चाहिए, यानी कि एट कैरेक्टर का कम से कम होना चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा आप जितना याद रख सकते हैं उतने बड़े पासवर्ड को आप बना सकते हैं, लेकिन हर एक कैरेक्टर और केस को ध्यान रखते हुए पासवर्ड बनाएं, बिकॉज कि वो स्ट्रॉन्ग पासवर्ड होता है, उसको क्रैक करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे हम देखते हैं टेन नंबर यहाँ पे लिख रहा है if you want to make a bank payment online, ठीक है, you have to enter the account number, type, bank name and IFSC code. Yes, अगर हमें कोई भी ऑनलाइन बैंकिंग, ऑनलाइन पेमेंट करना है तो उसका अकाउंट नंबर, उसका I F S, I F S C code और उसका बैंक का टाइप क्या है, ये सब कुछ हमें डिटेल देने होते हैं। तो ये भी यहाँ पे स्टेटमेंट ट्रू होता है। इलेवन नंबर की अगर हम बात करें तो इलेवन नंबर यहाँ पे लिख रहा है the beneficiary can expect to get credit for the NEFT transaction within two business hour. यहाँ पे ये कह रहा है कि जो बेनिफिशरी है, यानी कि हम जिसको ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, जिसको हम पेमेंट कर रहे हैं नेफ्ट मेथड के थ्रू, तो क्या उसको दो घंटे के अंदर पैसे मिल सकते हैं, क्रेडिट होगा उसको, और वो दो घंटे बिजनेस आवर होने चाहिए, यानी कि जो बैंकिंग का टाइम है, ट्रांजैक्शन टाइम है बैंकिंग का, वो टाइम होना चाहिए। तो हाँ, क्योंकि जो नेफ्ट का जो वर्किंग है वो वन वन आवर पे ट्रांजैक्शन करता है, तो दो घंटे के अंदर अंदर उसको मिल सकता है, ठीक है। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा ट्रू। लेकिन यहाँ पे अगर बिजनेस टाइम, बिजनेस आवर या वर्किंग टाइम नहीं लिखा होता तो ये यहाँ पे गलत हो जाता, क्योंकि अगर कोई रात को ट्रांजैक्शन करना चाहे तो वो रात को नहीं कर सकता, क्योंकि वो बिजनेस वर्क नहीं है, बिजनेस टाइम यानी कि वर्किंग टाइम नहीं है। तो यहाँ पे हमने ट्रू फॉल्स क्वेश्चन को भी सॉल्व कर लिया है। अब हम नेक्स्ट देखते हैं मैचिंग क्वेश्चन को। उससे पहले आप इसे नोट डाउन कर लें, स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, बाद में आप नोट डाउन कर लीजिएगा। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन आता है वो आता है मैचिंग द फॉलोइंग। दो कॉलम्स हैं, इन दोनों को अब हमें मैच करने हैं, तो इसको भी हम सॉल्व करेंगे। तो फर्स्ट देखते हैं, फर्स्ट यहाँ पे लिख रहा है question minimum account for RTGS transaction. तो यहाँ पे आरटीजीएस ट्रांजैक्शन यानी कि आरटीजीएस मेथड के थ्रू अगर हम कोई ट्रांजैक्शन कर रहे हैं तो मिनिमम कितना अमाउंट ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। तो हम शुरू से ही बताते आ रहे हैं कि मिनिमम जो है आरटीजीएस का वो है टू लैक्स, ठीक है। और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इसका राइट आंसर जो हो गया वो हो गया सी, ठीक है। मैं इसको राइट भी कर दूंगा ताकि समझ में आए कि ये ऑप्शन सॉल्व हो चुका है। तो इसका जो फर्स्ट है वो राइट आंसर हो जाएगा सी। आगे सेकंड नंबर क्वेश्चन को देखते हैं, यूपीआई डेवलप्ड बाय, यूपीआई किसके द्वारा डेवलप किया गया है? तो एनपीसीआई के द्वारा, क्योंकि इसको भी हमने सॉल्व किया है तो ये भी इसका राइट आंसर हो गया एफ।
ओके, आगे हम थ्री नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। It is use for requiring money in UPI. ठीक है, यूपीआई में अगर हमें रिक्वेस्ट करना है, मनी रिक्वेस्ट करना है तो उसे क्या कहते हैं? तो मनी रिक्वेस्ट करने के लिए जो कंसेप्ट है उसको हम बोलते हैं पुल। ठीक है, P U double L, pull means होता है कि हम उसको रिक्वेस्ट भेज रहे हैं कि आप हमें इतना रुपया ट्रांजेक्शन करो। तो थ्री का राइट आंसर हो जाएगा डी। ठीक है, मैं इसको चेक कर देता हूँ ताकि ये पता चले कि सॉल्व हो चुका है। आगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, फोर नंबर। फोर नंबर क्या लिख रहा है? Limit of fund transfer using UPI. UPI के द्वारा अगर हम कोई फंड ट्रांसफर कर सकते हैं तो लिमिट देखिए यहाँ पे मैक्सिमम मिनिमम नहीं लिखा है, तो यहाँ पे मैक्सिमम की ही बात होती है कि मैक्सिमम हम कितना कर सकते हैं, मिनिमम तो जीरो कर सकते हैं, इससे अलावा और क्या कर सकते हैं। ठीक है, तो मैक्सिमम लिमिट की बात की जा रही है तो मैक्सिमम लिमिट हम कर सकते हैं वन लाख। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए। ठीक है, तो यूपीआई का जो पर डे का जो लिमिट है वो है वन लाख। आगे हम देखते हैं five number question, store data using patterns of black dots and white space in a square grid. ठीक है, यहाँ पे बात कर रहे हैं कि एक स्क्वायर ग्रिड है जिसमें ब्लैक कलर का डॉट लगा हुआ है और व्हाइट कलर का बैकग्राउंड होता है, उसे क्या कहते हैं? तो उसे हम क्यूआर कोड कहते हैं। ठीक है, जो स्क्वायर शेप में होता है एंड ब्लैक डॉट होते हैं तो उसको हम क्यूआर कोड कहते हैं। आगे हम देखते हैं सिक्स नंबर क्वेश्चन, यहाँ पे लिख रहा है it is place where a customer executes the payments for goods and service. यानी कि गुड्स एंड सर्विस का जो पेमेंट करता है उस प्लेस का नाम क्या है, तो उसको हम बोलते हैं पॉइंट ऑफ सेल। ठीक है, पी ओ एस। यहाँ पे इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी, पॉइंट ऑफ सेल। जहाँ भी हम कोई पेमेंट करते हैं, कोई सामान लेते हैं, ग्रोसरी लेते हैं या फिर कोई सर्विस ले रहे हैं, तो उसके लिए जो हम पेमेंट कर रहे होते हैं तो उसको हम बोलते हैं पीओएस। आगे हम देखते हैं सेवन नंबर। सेवन नंबर यहाँ पे ई बैंकिंग के बारे में पूछ रहा है, तो ई बैंकिंग क्या है? तो यहाँ पे ई नंबर देखिए, यहाँ पे इसका डेफिनेशन में कुछ लिखा हुआ है, to transfer fund directly from one account to another, यही तो हमारा ई बैंकिंग है। तो सेवन का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ई। आई होप कि ये सारी बातें आपको क्लियर हो रही हो। अगर ये वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ लाइक कर दें। आगे हम एट नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। Dash type of e commerce consumer sales consumer directly, यानी कि एक कंज्यूमर दूसरे कंज्यूमर को डायरेक्टली सेल कर रहा है with the help of e commerce, उसे क्या कहेंगे? तो यहाँ पे देखिए क्या है, सी और सी, सी टू सी है ना। अगर बिजनेस टू बिजनेस होता तो वो होता बी टू बी, या फिर business to custom, business to consumer या कस्टमर होता तो बी टू सी होता है ना। तो यहाँ पे कंज्यूमर टू कंज्यूमर सेल हो रहा है तो उसको हम यहाँ पे कहेंगे सी टू सी। ठीक है, यहाँ पे ये राइट आंसर हो जाएगा जे।
आगे नाइन नंबर है रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट। ये रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट को अगर यहाँ पे देखें आर टी जी एस, ठीक है, आर टी जी एस का ये फुल फॉर्म लिखा हुआ है रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट, इसे भी याद रखिएगा। तो हम यहाँ पे एच नंबर को देखें तो यहाँ पे लिख रहा है आर टी जी एस, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एच। ओके, आगे लास्ट यहाँ पे है ten number, details required for U S S D fund transfer. Fund transfer करने के लिए जो डिटेल चाहिए वो क्या है, तो वो है एम पिन। जैसे कि हमने पहले क्वेश्चन को भी सॉल्व किया था तो उसमें मोबाइल नंबर चाहिए और उसका एम पिन चाहिए, तभी हम ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, ठीक है। तो ये राइट आंसर है यहाँ पे आई। ओके, तो हमने टेन क्वेश्चन को यहाँ पे सॉल्व कर लिया जो मैच द फॉलोइंग के थे, और हमने true false and multiple choice question को भी सॉल्व कर लिया। अब हम चलते हैं next fill in the blanks की तरफ। तो आई होप कि आप इसे नोट डाउन कर लिए होंगे या स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे, मैंने इसको सॉल्व कर दिया है। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, फिल इन द ब्लैंक्स को। ओके, तो यहाँ पे हम एक एक को सॉल्व करेंगे। यहाँ पे हमने इलेवन क्वेश्चन दे रखे हैं, बट एग्जाम में टेन क्वेश्चन ही आपको आएंगे। ओके, तो चलिए सॉल्व करते हैं इसको, देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे लिख रहा है dash deal with cyber crime and electronic commerce. यहाँ पे बात कर रहा है कि जो साइबर क्राइम होता है वो कौन डील करता है, तो जो IT department होंगे वही डील करेंगे। तो यहाँ पे इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा IT act, ठीक है। IT act जो है वो ही डील करता है, जो जितने भी साइबर क्राइम हो रहे हैं तो उन सभी को ये डील करते हैं। आगे हम सेकंड नंबर क्वेश्चन को देखें, लिख रहा है what does E stand for in A E P S. A E P S में ई का क्या मतलब है, फुल फॉर्म क्या है इसका, क्या इसका मीनिंग है। तो हमने बताया था अभी ए ई पी एस का फुल फॉर्म होता है आधार इनेबल पेमेंट सिस्टम। तो ई फॉर इनेबल आ रहा है, तो अभी हम इसमें ढूंढेंगे इसका राइट आंसर क्या होगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इनेबल्ड, ठीक है, आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा ई। अब हम नेक्स्ट थ्री नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ पे लिख रहा है A E P S is a bank lead model which allow online interoperable financial inclusion transaction at P O S, ठीक है, पॉइंट ऑफ सेल। यानी कि यहाँ पे बात कर रहा है कि E A P, A E P S bank lead model जो है इसको हम कहाँ पे यूज कर सकते हैं, तो हम इसको पॉइंट ऑफ सेल यानी कि कहीं भी हम बिग मार्केट में, बहुत मॉल में कर सकते हैं, जहाँ भी बिग बाजार है वहाँ पे हम इसको यूज कर सकते हैं, ठीक है। जहाँ मान लो कि आपने ट्रांजैक्शन अपना वॉलेट लगाना भूल गए या फिर आपके पास कोई कार्ड नहीं है, तो वहाँ भी आप आधार नंबर से पेमेंट कर सकते हैं।
ठीक है, तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा पीओएस। आगे हम फोर नंबर को देखते हैं, an AEPS unique ID and dash is use authentication purpose. ठीक है, यहाँ पे पूछ रहा है कि AEPS में एक तो आईडी कार्ड चाहिए और दूसरा क्या है, तो ऑथेंटिकेशन के लिए दूसरा हमें बायोमेट्रिक्स की ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, बायोमेट्रिक्स क्यों, क्योंकि ये आधार से रिलेटेड है, तो आधार को वेरीफाई करने के लिए हमें बायोमेट्रिक्स की ज़रूरत पड़ेगी, हमें थंब का स्कैन कराना पड़ेगा तब जाके ये ऑथेंटिकेट करेगा, फिर हमारा ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल होगा। फिफ्थ नंबर यहाँ पे लिख रहा है M M I D is use for fund transfer in I M P S, what does the first M in M M I D stand for. ठीक है, यहाँ पे बात कर रहा है कि M M I D fund transfer के लिए किया जाता है इन I am P S में। ठीक है, बट यहाँ पे ये पूछ रहा है, पूछने का इसका मेन क्वेश्चन यहाँ है सेकंड स्टेटमेंट में कि एम एम I D में एम का मतलब क्या है। ठीक है, तो यहाँ पे अगर एम एम I D के फुल फॉर्म देखें तो ये होता है मोबाइल मनी आइडेंटिफायर। ठीक है, तो फर्स्ट एम जो है वो है मोबाइल। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ पे डी नंबर पे है मोबाइल। ठीक है, मोबाइल, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी। ओके, तो आगे हम देखते हैं नेक्स्ट सिक्स नंबर यहाँ पे क्वेश्चन लिख रहा है, Dash is a technology platform through which information can be transmitted through GSM network on the basic phone. यानी कि जो हमारे पास छोटा वाला फ़ोन होता है, बेसिक फ़ोन होता है, क्या हम उससे भी ट्रांजैक्शन कर सकते हैं? अगर हाँ तो किस प्लेटफॉर्म, किस टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाता है? तो वो जो टेक्नोलॉजी है उस टेक्नोलॉजी को हम USSD कहते हैं, क्योंकि इसमें हमें नाइन नाइन हैश की डालना होता है और उसके बाद हमारा बैंक से कनेक्शन बन जाता है और उसके मदद से हम ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। ठीक है, ये एक मैजिकल वर्ड भी इसे बोला जाता है नाइन नाइन हैश को, थ्री मैजिकल की। ठीक है, तो इसे भी याद रखिएगा। ठीक है, यानी कि हम बेसिक जो हमारा छोटा वाला फ़ोन होता है जिसमें इंटरनेट नहीं है, हम उससे भी ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। सेवन नंबर है dash is the largest community in classification of e commerce. ठीक है, अब लार्ज कम्युनिटी को ढूंढना है, देखते हैं सेवन का क्या आंसर होना चाहिए। तो आते हैं ऑप्शन में, और ऑप्शन में हम यहाँ पे देख रहे हैं तो यहाँ पे लार्ज कम्युनिकेशन के लिए यहाँ पे एक तो आ रहा है B to B, business to business हम कम्युनिकेशन कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे इसका जो राइट आंसर हो जाएगा large community in classification of e commerce, तो ई कॉमर्स का जो लार्ज का कम्युनिटी है वो है बिजनेस टू बिजनेस। आगे हम देखते हैं बी टू बी हो गया यहाँ पे राइट आंसर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है eight number, dash provides the ability to store multiple credit cards, debit cards and bank account information for banking faster payment. कौन है जो कि सारे इंफॉर्मेशन रख रहा है, डेबिट कार्ड का भी, क्रेडिट कार्ड का भी एंड बैंक अकाउंट डिटेल को भी होल्ड करता है, और ये क्या करता है तो हमारे पेमेंट को फास्टर बनाता है। तो चलिए ऑप्शन को देखते हैं। तो यहाँ पे इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ई वॉलेट, क्योंकि ई वॉलेट में क्या करते हैं कि हम अपने बैंक को, क्रेडिट कार्ड को, डेबिट कार्ड को, सबको ई वॉलेट से लिंक कर देते हैं और कहीं भी हमें पेमेंट करना होता है तो हम वॉलेट के थ्रू पेमेंट कर सकते हैं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा एच, एट का आंसर एच हो जाएगा। नाइन नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। नाइन यहाँ पे लिख रहा है dash is a seven digit code, ठीक है, that is issued in bank customer, this code is used during the fund transfer process, ठीक है। तो यहाँ पे जो बात कर रहा है वो सेवन डिजिट नंबर की जो कि बैंक कस्टमर को इशू किया जाता है और बैंकिंग बैंक ही इशू करता है और इसका यूज किया जाता है फंड ट्रांसफर करने के लिए, तो वो है M M I D. M M I D जो है वो हर बैंक कंज्यूमर को दिया जाता है, बैंक के जितने भी कस्टमर है ये बैंक के द्वारा दिया जाता है। ये एम एम आई डी नंबर जो होता है वो सेवन डिजिट का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछ रहा है, यहाँ पे इलेवन डिजिट के बारे में पूछ रहा है, अल्फा न्यूमेरिक हो सकता है, यहाँ पे केवल कोड है तो कोड का मतलब नंबर होंगे। यहाँ पे पूछ रहा है dash is an eleven digit alpha numeric dose that is designed by the RBI to identify each bank's branch, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आई एफ एस सी। ये इलेवन डिजिट का होता है जो कि बैंक के ब्रांच को आइडेंटिफाई करने में हेल्पफुल होता है, ठीक है। तो यहाँ पे बैंक ब्रांच लिख रहा है आइडेंटिफाई ईच बैंक ब्रांच, हर बैंक का हर ब्रांच का अपना अलग-अलग एक I F S C code होता है, तो ये उसके मदद से हम उसका यहाँ पे आंसर राइट जो आंसर होगा आई एफ एस सी हो जाएगा। लास्ट यहाँ पे देख रहे हैं इलेवन नंबर क्वेश्चन यहाँ पे लिख रहा है dash is unified organise for all system for retail payments across India. यहाँ पे बात करें कि India में जितने भी पेमेंट्स रिटेल हो रहे हैं वो कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है, किसके द्वारा संचालित किया जाता है, तो वो है N P C I. N P C I के द्वारा ही सारा यहाँ पे आ, सब कुछ जितने भी ऑनलाइन पेमेंट वाले जितने भी टेक्नोलॉजी है उन सभी को यही मैनेज करता है एनपीसीआई के द्वारा। इवन यूपीआई को जो डेवलप किए हैं वो एनपीसीआई ही है। सो, इसका राइट आंसर हो जाएगा एनपीसीआई। तो यहाँ पे हमने फिल इन द ब्लैंक्स के भी क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया है। तो आगे अब हम यहाँ पे देख रहे हैं इस सब्जेक्टिव क्वेश्चन को भी देख लेते हैं। सब्जेक्टिव क्वेश्चन यहाँ पे आप देखिए, हमने सभी को इम्पोर्टेंट जो इम्पोर्टेंट है उन सभी क्वेश्चन को यहाँ पे हमने लेकर आए हुए हैं जो कि एक्सपेक्टेड है इस साल आने की संभावना है। जैसे कि ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है।
NEFT and RT NEFT and RTGS, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक हो रखा है, यहाँ पे होगा आरटीजीएस, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, यहाँ पे होगा नेफ्ट एंड आरटीजीएस। खैर आप सुधार लीजिएगा, आरटीजीएस इसका राइट आंसर, आरटीजीएस यहाँ पे होगा, उस वही स्पेलिंग आगे पीछे हो रखा है। एनीवे, तो यहाँ पे इसको आप याद रखिएगा एंड ई वैलेट के भी आप देख के जाइएगा। Debit card and credit card में क्या डिफरेंस होता है इसको भी देख लीजिएगा। एंड साथ के साथ एटीएम कार्ड क्या होता है, debit card, ATM card and credit card, इन तीनों में क्या डिफरेंस है, क्या ये दोनों debit card and ATM card same है, इन पे भी आप थोड़ा सा ध्यान दे दीजिएगा, ठीक है। और वर्चुअल पेमेंट Address को भी देख लीजिएगा, ये यूपीआई में यूज़ होते हैं। एंड यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे लिख रहा है इंडियन रेलवे रिजर्वेशन के बारे में, तो इसके टेक्नोलॉजी को भी देख लेना है। तो यहाँ पे सभी क्वेश्चन जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आप ध्यान दे दीजिएगा थोड़ा सा। ओके, आई होप कि आपने इसे नोट डाउन कर लिया होगा। इसे अभी तक आपने नोट डाउन नहीं किया तो इसे नोट डाउन कर लीजिए, क्योंकि ये सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एक्सपेक्टेड है, जो कि इस साल आने वाले हैं, आने की बहुत ज़्यादा उम्मीद है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को लाइक करें एंड अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन प्रेस करें, ताकि जब भी कोई नई वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। Thanks for watching this video.